नमस्कार बच्चों, आज हम इतिहास के mission hundred, शेखावाटी mission hundred के पेपर को हल कर रहे हैं। मिशन हंड्रेड शेखावाटी की एक टीम है, उसके द्वारा तैयार किया हुआ पेपर है। इस पेपर को पढ़ के बच्चे पूरे में से पूरे मार्क्स बना चुके हैं, तो आज हम इसको हल करेंगे। अपना पहला चैप्टर है ईंट मनके और अस्थियाँ वाला अति महत्वपूर्ण प्रश्न। हड़प्पा स्थलों से मिले अनाज के दानों का उल्लेख कीजिए। गेहूं, जौ, दाल, सफ़ेद चना, तिल, बाजरा और चावल। हड़प्पा स्थलों से मिली हड्डियों के आधार पर मवेशी और जंगली जानवरों के नाम बताने हैं। मवेशी में आएगी भेड़, बकरी, भैंस तथा सुअर। जंगली जानवर जैसे सुअर, हिरण और घड़ियाल। हड़प्पा सभ्यता के लोगों का भोजन शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का होता था। लघुत्तरात्मक प्रश्न, हड़प्पा वासियों के निर्वाह के तरीकों का वर्णन करना है कि वो किस प्रकार का निर्वाह निर्वाह करते थे, जीवन निर्वाह। तो इसके लिए हम प्रश्न संख्या एक और तीन, जैसे प्रश्न हम देख चुके हैं एक में किस प्रकार के अनाज का उपयोग वो करते थे और तीन में हम देख चुके हैं कि उनका भोजन होता था वो शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार का होता था। हड़प्पा वासी खेत जोतने के लिए कौन से साधनों का प्रयोग करते थे? बैल और हल का प्रयोग करते थे। मिट्टी से बने हल का प्रतिरूप कहाँ से मिलता है? बनवाली, हरियाणा व चोलिस्तान से। सिंधु घाटी सभ्यता में जुते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा से। अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। राजस्थान, कालीबंगा। हड़प्पावासी द्वारा हड़प्पावासियों द्वारा फसल कटाई के लिए प्रयुक्त औजारों के नाम बताने हैं। लकड़ी के हत्थों से बिठाए गए पत्थर के फलक और धातु के औजार वो काम में लेते थे। हड़प्पा स्थलों में नहर और जलाशय के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? या उन दो पुरा स्थलों का उल्लेख कीजिए जिनके आधार पर पुरातत्वविद ये मानते हैं कि हड़प्पाई समाज द्वारा कृषि के लिए जल संचय किया जाता है। नहर का अवशेष अफगानिस्तान में सेगु सेतुगही से मिला है। जलाशय का अवशेष हमें धोलावीरा गुजरात से मिला है। लघुत्तरात्मक प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता की कृषि प्रौद्योगिकी का वर्णन कीजिए। तो प्रश्न संख्या चार में हम ये देख चुके हैं, प्रश्न संख्या पाँच में हम देख चुके हैं, छः में भी हमने देखा कि जुते हुए खेत के साक्ष्य यानी जुते हुए खेत होते थे। सात में हमने देखा हड़प्पावासी फसल कटाई के लिए औजारों का उपयोग करते थे जो मिट्टी के और धातु के होते थे।
लकड़ी के हथों से बिठाए हुए पत्थर के और धातु के होते थे। आठ का प्रश्न हमने देख लिया कि वो उनके नहर और जलाशय होते थे। मोहनजोदड़ो का नगर कितने भागों में विभाजित था? दो भागों में था, दुर्ग और निचला शहर। मोहनजोदड़ो के दुर्ग प्रकाश, दुर्ग भाग पर प्रकाश डालिए। मोहनजोदड़ो की बस्ती की ऊंचाई वाला भाग दुर्ग कहलाता था और दुर्ग की ऊंचाई का कारण ये था कि यहाँ की संरचनाएँ कच्ची के चबूतरे पे बनी थी। दुर्ग के दीवार से घेर कर इसे निचले शहर से अलग किया जाता था और दुर्ग भाग की प्रमुख इमारतें माल गोदाम, विशाल स्नानागार होती थी। मोहनजोदड़ो में प्रयुक्त ईंटों की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात क्या था? चार अनुपात दो अनुपात एक। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है अपना। मोहनजोदड़ो एक नियोजित के शहरी केंद्र था, व्याख्या कीजिए। तो हम किस आधार पर इसकी व्याख्या करेंगे? प्रश्न नौ, जिसमें हमने पढ़ा कि वहाँ का दुर्ग और निचला जो भाग शहर था वो किस प्रकार से था। दस, प्रश्न दस में हमने पढ़ा कि उनके जो दुर्ग थे वो किस प्रकार के होते थे, कि बस्ती का ऊंचाई वाला भाग होता था। फिर हमने ग्यारह में पढ़ा कि उनकी जो ईंटें होती थी उनकी लंबाई चौड़ाई का अनुपात किस प्रकार से होता था। लघुत्तरात्मक प्रश्न, हड़प्पा शहरों की सबसे अनूठी विशेषताओं में से एक ध्यान पूर्वक नियोजित जल निकास प्रणाली थी, व्याख्या कीजिए। हड़प्पा शहरों की सबसे अनूठी विशेषताओं में से एक ध्यानपूर्वक नियोजित जल निकास प्रणाली थी, उसकी व्याख्या करनी है। सड़कों तथा गलियों को लगभग एक ग्रिड पद्धति में बनाया गया था और ये एक दूसरे को समकोण पे काटती थी। ऐसा प्रतीत होता था कि पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था और फिर उनके अलग अलग आवासों का निर्माण किया गया था। गलियों को नालियों से जोड़ा गया। घरों की नालियाँ पहले एक होदी या मलकुंड में खोली जाती थी और गंदा पानी गली की नालियों में बह जाता था। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न संख्या, मोहनजोदड़ो के गृह स्थापत्य की वर्तमान संदर्भ में प्रासंगिकता सिद्ध करनी है कि उस समय जो गृह घर बनाए जाते थे जिस कला या विधि से, क्या वो वर्तमान में प्रासंगिक है? इस वर्तमान से उसकी प्रासंगिकता सिद्ध करनी है। दूसरा है कि मोहनजोदड़ो के गृह स्थापत्य की तीन विशेषता बतानी है। हड़प्पा सभ्यता के लोगों के मकान प्राय पक्के ईंटों के बने होते थे। कई आवासों के मध्य में एक आंगन होता था जिनके चारों ओर कमरे बने होते थे। भूमि तल पे बनी दीवारों में खिड़कियां बनी थी। इसके अतिरिक्त मुख्य द्वार से आंतरिक भाग अथवा आंगन को नहीं देखा जा सकता था। प्रत्येक घर का ईंटों के फर्श से बना अपना एक स्नानागार होता था। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की व्याख्या करनी है। आप किस आधार पर कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता में आंतरिक और विदेशी दोनों व्यापार ही उन्नत अवस्था में थे?
यह आपको बताना है कि उपमहाद्वीप तथा उससे आगे से आने वाला माल नागेश्वर तथा बालकोट से शंख प्राप्त किए जाते थे। नीले रंग का कीमती पत्थर लाजवर्द मणि को सातुघई जो अफगानिस्तान में है से गुजरात में स्थित भड़ोच से कार्नीलियन, दक्षिणी राजस्थान तथा उत्तरी भुज से सेलखड़ी और धातु राजस्थान से मंगाई जाती थी। राजस्थान के खेतड़ी अंचल यानी तांबे के लिए दक्षिणी भारत सोने के के लिए अभियान भेजे जाते थे। सुदूर क्षेत्रों से संपर्क, तांबा संभवतः अरब प्रायद्वीप के दक्षिणी पश्चिमी छोर पर स्थित ओमान से भी लाया जाता था। कॉर्निलियन, लोजवर्द मणि, तांबा, सोना आदि मलूहा से प्राप्त किए जाते थे। तथ्य किस आधार पर कह सकते हैं? मेसोपोटामी इसके आधार पर इस तथ्य के आधार पर कह सकते हैं कि मेसोपोटामिया के विशिष्ट बेलनाकार मोहर पर बना कुब्बड़दार वृक्ष का चित्र सिंधु क्षेत्र से लिया गया प्रतीत होता है। वह दिलमुन में मिली गोलाकार फारस की खाड़ी प्रकार की मोहर पर कभी कभी हड़प्पाई चित्र मिलते हैं। तो इस आधार पे हम कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता में आंतरिक और विदेशी दोनों व्यापार ही उन्नत अवस्था में थे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है 1800 ईस्वी पूर्व तक हड़प्पाई सभ्यता का अंत किन कारणों से हुआ? उल्लेख कीजिए, कोई तीन कारण बताने हैं। सिंधु सभ्यता के मार्ग बदलने और जलवायु परिवर्तन से संभवतः हड़प्पा सभ्यता नष्ट हो गई होगी। दूसरा कारण है कि वनों की कटाई के कारण भूमि में नमी की कमी हो गई होगी। सिंधु नदी में बाढ़ आ गई होगी। नदियों के सूख जाने के कारण इस क्षेत्र में रेगिस्तान का प्रसार हो गया होगा या सुदृढ़ एकीकरण के अभाव में संभवतः हड़प्पाई राज्य का अंत हो गया होगा। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, मनके बनाने की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। कॉर्निलियन का लाल रंग, पीले रंग के कच्चे माल तथा उत्पादन के विभिन्न चरणों में मनकों को आग में पकाकर प्राप्त किया जाता है। पत्थर के पिंडों को पहले अपरिष्कृत आकारों में तोड़ा जाता था और फिर बारीकी से शल्क निकाल कर उन्हें अंतिम रूप में बनाया जाता था। घिसाई, पॉलिश और उनमें छेद करने के साथ ही मनके बनाने की प्रक्रिया पूर्ण होती थी। मनका निर्माण से प्रमुख स्थल चूहंदड़ू और लोथल। मनके बनाने का जो प्रमुख स्थल था वो चूहंदड़ू और लोथल है। लघुत्तरात्मक प्रश्न, गणेश्वर जोधपुर संस्कृति से क्या तात्पर्य है? राजस्थान के खेतड़ी क्षेत्र में मिले साक्ष्यों को पुरातत्वविदों ने गणेश्वर जोधपुर संस्कृति के नाम से पुकारा है। तो गणेश्वर जोधपुर संस्कृति राजस्थान के खेतड़ी क्षेत्र में मिले साक्ष्यों को पुरातत्वविदों ने गणेश्वर जोधपुर संस्कृति के नाम से पुकारा है। इस संस्कृति के विशिष्ट मृद भांड हड़प्पाई मृद भांडों से भिन्न थे तथा यहाँ तांबे की वस्तुओं की विपुल संपदा मिली थी, क्योंकि खेतड़ी तांबा उत्पादक क्षेत्र है।
यहाँ तांबे की वस्तुओं की विपुल संपदा मिली है। राजस्थान के खेतड़ी अंचल से प्राप्त हड़प्पा के अभियान भेजे जाते थे। तांबा प्राप्त करने हेतु हड़प्पा के अभियान भेजे जाते थे। कहाँ पे? गणेश्वर, जोधपुर या खेतड़ी क्षेत्र में। हड़प्पा लिपि एक रहस्यमय लिपि थी, समझाइए। अधिकांश अभिलेख संक्षिप्त हैं। सबसे लंबे अभिलेख में लगभग 26 चिन्ह हैं। हड़प्पा सभ्यता की लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी, इसलिए इसे रहस्यमय लिपि कहा जाता है। यह लिपि निश्चित रूप से वर्णमालीय नहीं थी, क्योंकि इसमें चिन्हों की संख्या लगभग तीन सौ पचहत्तर से चार सौ के बीच है। यह लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। हड़प्पा सभ्यता की बाट प्रणाली के बारे में आप क्या समझते हैं? विनिमय बाटों की एक सूक्ष्म या परिशुद्ध प्रणाली द्वारा नियंत्रित थे। ये बाट प्राय चर्ट नामक पत्थर के बनाए जाते थे। सामान्यतः किसी भी प्रकार के निशान से रहित और घनाकार होते थे। इन बाटों के निचले मानदंड द्विधारी थे, जबकि ऊपरी मानदंड दशमलव प्रणाली के अनुसार थे। पूरा स्थल और टीले से आप क्या समझते हैं? वस्तुओं और संरचनाओं के निर्माण, प्रयोग और फिर उन्हें त्याग दिए जाने से बनने वाले स्थान पूरा स्थल कहलाते हैं। जब लोग एक ही स्थान पर नियमित रूप से रहते हैं तो भूमि खंड के लगातार उपयोग और पुनः उपयोग से आवासीय मलबों निर्माण, आवासीय मलबा आता है जिन्हें टीला कहते हैं। तो ये पूरा स्थल और टीले में हमने अंतर किया है। लग, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की घोषणा कब और किसने की? 1924 में भारतीय पुरातत्वविद सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की घोषणा की थी। भारतीय पुरातत्वविद सर्वेक्षण विभाग के प्रथम डायरेक्टर जनरल या भारतीय पुरातत्व जनक किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को। सुमेलित कीजिए। जॉन मार्शल को, अर्नेस्ट मैके को, एम एन राव को, जे एम व्हीलर को। इन सबको सुमेलित करना है। तो John Marshall Mohenjodaro and the Indus civilization से, अर्नेस्ट मैके को early Indus civilization the further excavations in Mohenjodaro, M N Roy को the story of Indian archaeology, R J M को आर आर जे एम व्हीलर को my archaeology mission to India and Pakistan. Harappa अथवा सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु कौन सी है?
हड़प्पाई मोहर, सेलखड़ी पत्थर से निर्मित जो मोहर मिली है वो उसकी विशिष्ट पुरा पुरावस्तु है हड़प्पा या सिंधु घाटी सभ्यता की। हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण किया गया है 2600 से 1900 ईस्वी के बीच। अंग्रेजी शब्द बीसी व एडी से आप क्या समझते हैं? बीसी यानी पूर्व, बिफोर क्राइस्ट ईसा के जन्म से पहले, और एडी का मतलब है ईस्वी यानी एनो डोमिनी, ईसा मसीह के जन्म से। तो हमने बीसी और एडी में अंतर कर लिया है। बीसी ईसा पूर्व से, एडी ईसा के जन्म से। अवतल चक्कियां हड़प्पाई सभ्यता के किस स्थल से प्राप्त हुई? मोहनजोदड़ो से अव, अवतल चक्कियां। कौन से हड़प्पाई स्थलों में पूरी बस्ती किलेबंद थी? धोलावीरा तथा लोथल जो कि गुजरात में है, यहाँ पूरी की पूरी बस्ती किलेबद्ध थी। मनकों के निर्माण में किन पदार्थों का प्रयोग किया जाता था? कोरलियन जस्पर, स्फटिक, क्वार्ट्ज, सेल खड़ी, तांबा, कांसा और सोना, इन सब का प्रयोग किया जाता था मनकों के निर्माण में। शंख से वस्तुएं बनाने के दो प्रमुख केंद्रों के नाम लिखिए। नागेश्वर और बालाकोट। कौन सा हड़प्पाई स्थान मनका निर्माण के लिए प्रसिद्ध था? राखीगढ़ी। कौन सा हड़प्पाई स्थल यानी हड़प्पा सभ्यता का कौन सा स्थल था जो मनका बनाने के लिए प्रसिद्ध था? राखीगढ़ी। 1944 में भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग के डायरेक्टर जनरल कौन थे? I am Wheeler. पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग के director general I M Wheeler. कौन से स्थान के हड़प्पाई स्थल से बाजरे के दाने प्राप्त हुए हैं? गुजरात से। आद शिव मोहर कौन से हड़प्पाई स्थल से प्राप्त हुई है? हड़प्पा से। निम्न में से किनके द्वारा कालीबंगा का उत्खनन प्रारंभ किया गया? बीबी लाल और B K Thapar. Most important person, किसके द्वारा कालीबंगा का उत्खनन किया गया? बी बी लाल और बी के थापर। निम्न में से किसके द्वारा लोथल का उत्खनन प्रारंभ किया गया? एस आर राव के द्वारा। निम्न में से किसके द्वारा धोलावीरा के उत्खनन का कार्य प्रारंभ हुआ? आर एस बिष्ट के द्वारा। विशाल स्नानागार और माल गोदाम कौन से हड़प्पा स्थल की विशिष्ट विशेषता थी? मोहनजोदड़ो की। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये सब। हड़प्पा सभ्यता के नगरों के भवन किससे बने होते थे? पक्की ईंटों से। निम्न में से कौन सी सभ्यता के लोग मातृ देवी आदि शिव और प्रकृति की पूजा करते थे? हड़प्पा सभ्यता के।
प्रकृति और मातृदेवी, आद शिव और प्रकृति दोनों की से पूजा करते थे हड़प्पा सभ्यता की। कालीबंगा और लोथल हड़प्पा संस्कृति के प्रमुख स्थल है। कालीबंगा और लोथल हड़प्पा सभ्यता संस्कृति के प्रमुख स्थल। सिंधु घाटी सभ्यता में सड़कें किस पद्धति से बनाई जाती थी? ग्रिड पद्धति से। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं। अपने रिक्त स्थान वाले प्रश्न है। मोहनजोदड़ो में कुओं की कुल संख्या लगभग 700 थी। मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार के जलाशय के तल में जाने के लिए उत्तर और दक्षिण भाग में सीढ़ियाँ बनी हुई थी, यानी दो भागों में सीढ़ियाँ बनी हुई थी, एक तो उत्तर दिशा से और एक दक्षिण दिशा से, विशाल स्नानागार में जाने के लिए। मोहनजोदड़ो में कुओं की संख्या 700 थी। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की जो सड़कें थी वो ग्रिड पद्धति में बनी हुई थी। अब मानचित्र का कार्य है। मानचित्र में कालीबंगा भरना आ जाए तो राजस्थान में, बनवाली और मित्ताथल आ जाए तो हरियाणा में, धोलावीरा और लोथल आ जाए तो गुजरात में, राखीगढ़ी बनवाली आ जाए तो हरियाणा में, माड आ जाए तो जम्मू कश्मीर में, रंगपुर नागेश्वर आ जाए तो गुजरात में। राजा और किसान अपने दूसरे पास पाठ के अति महत्वपूर्ण प्रश्न, ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों को पढ़ने वाला कौन था? प्रिंसेप था। बौद्ध और जैन धर्म के आरंभिक ग्रंथों में कितने महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिला है। अशोक के अधिकांश अभिलेखों की भाषा और लिपि होती थी ब्राह्मी और प्राकृत। अर्थशास्त्र के रचयिता चाणक्य, जिन्हें कौटिल्य भी कहते हैं, विष्णुगुप्त भी कहते हैं, कौटिल्य भी कहते हैं। सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन सा था? मगध। मगध की प्रारंभिक राजधानी राजगृह। मौर्य शासकों की राजधानी पाटलिपुत्र का वर्तमान नाम पटना बिहार। कौन से शासक अपने नाम के आगे देवपुत्र की उपाधि काम में लेते थे? कुषाण शासक। अभिलेखों के अध्ययन को क्या कहा गया? अभिलेख शास्त्र। मौर्य साम्राज्य का सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक केंद्र कौन सा था? तक्षशिला, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है। आरंभिक भारत का सबसे प्रसिद्ध विधि ग्रंथ है मनुस्मृति। चांदी और तांबे के सबसे प्राचीन सिक्के हैं आहत। सर्वप्रथम सोने के सिक्के किन शासकों ने जारी किए थे? कुषाण शासकों ने। किस शासक के लिए देव नाम प्रिय उपाधि का प्रयोग हुआ है? अशोक के लिए। कलिंग विजय किस शासक ने की? अशोक ने। अति महत्वपूर्ण प्रश्न चल रहे हैं। मौर्य साम्राज्य की राजधानी बताइए। पाटलिपुत्र। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानियां क्या कहलाती हैं? जातक। हर्षचरित्र की रचना किसने की? बाणभट्ट ने। उत्पादकों और व्यापारियों के संघ को किस नाम से जाना जाता था? श्रेणी के नाम से। ब्रह्म ब्राह्मणों को दान में दी जाने वाली कर मुक्त भूमि क्या कहलाती थी? अग्रहार।
कौन से ग्रंथ में बताया गया है कि कुटिल राजा की प्रजा किस प्रकार दुखी रहती है? ये गद जिंतु जो जातक ग्रंथ है उसमें बताया गया है कि एक कुटिल राजा होगा तो उसकी प्रजा हमेशा दुखी रहेगी। ऐसा राज्य जहाँ कई लोगों का समूह शासन करता था और इस समूह का प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था, वे किस नाम से प्रसिद्ध हुए? गण और संघ के नाम से। पत्थर, धातु और मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर खुदे ऐसे स्रोत साक्ष्य जो उन लोगों की उपलब्धियों, क्रियाकलाप या विचारों के बारे में जानकारी देते हैं तो उन्हें बन, बनवाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? अभिलेख। एक ऐसा भूखंड जहाँ कोई जन अपना पाँव रखता है अथवा बस जाता है तो कहलाता है जनपद। शासन का एक रूप जिसमें सत्ता पुरुषों के एक समूह के हाथ में होती है तो वो कहलाते हैं ओलिगार्की या समूह शासन। ओलिगार्की या समूह शासन। जातक कथाओं की भाषा कौन सी थी? पाली। जातक कथाओं की भाषा पाली थी। सिक्कों का अध्ययन कहलाता है मुद्रा शास्त्र। जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि को कब पढ़ा था? 1833 में। अशोक के अभिलेख किन भाषा और लिपियों में लिखे गए थे? भाषा प्राकृत थी। ओरोमोइक और यूनानी पश्चिमोत्तर से प्राप्त हुई है। लिपि थी वो ब्राह्मी लिपि, अधिकांश अभिलेख इसी में मिले हैं। खरोष्टी जो लिपि है वो पश्चिमोत्तर से प्राप्त हुई है। आरामाइक और यूनानी जो लिपि है वो अफगानिस्तान से प्राप्त हुई है। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। मौर्य काल, मौर्य वंश की जानकारी के प्रमुख स्रोत कौन कौन से हैं? चंद्रगुप्त के दरबारी विद्वान और यूनानी राजदूत मेगस्थनीज की पुस्तक इंडिका, चंद्रगुप्त के मंत्री कौटिल्य और चाणक्य की पुस्तक अर्थशास्त्र भी इसका सबूत देती है। अशोक के अभिलेख, जैन बौद्ध और पौराणिक ग्रंथ भी मौर्य वंश की जानकारी देते हैं। मौर्य साम्राज्य की के प्रमुख राजनीतिक केंद्रों का उल्लेख करो। पाटलिपुत्र राजधानी थी। चार प्रांतीय केंद्र थे उस समय, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली और स्वर्णगिरी। प्रयाग प्रशस्ति पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। अन्य अन्य नाम इसका है इलाहाबाद स्तंभ प्रशस्ति और इसके रचयिता हैं हरिषेण गुप्त, शासक चंद्र सॉरी शासक समुद्र गुप्त के राजकवि थे हरिषेण, इन्होंने इसकी रचना की है प्रयाग प्रशस्ति की। और प्रयाग प्रशस्ति जो प्रशस्ति है उसका दूसरा नाम है इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख। प्रयाग प्रशस्ति में हमें समुद्रगुप्त के जीवन, विजय, व्यक्तिगत उनके गुण, तत्कालीन राजनीतिक दशा आदि के बारे में जानकारी मिलती है। अभिलेखों से प्रभावित अभिलेखों से प्रभावित गुप्त प्रभावती गुप्त की भूमिका भूमि दान किए जाने के बारे में क्या जानकारी मिलती है? अभिलेखों से प्रभावती जो गुप्त थी उनकी भूमि में हमें जानकारी कैसी जानकारी मिलती है? प्रभावती गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। संस्कृत धर्म ग्रंथों के अनुसार महिलाओं को भूमि जैसी संपत्ति पर स्वतंत्र अधिकार नहीं था, परंतु एक अभिलेख से ज्ञात होता है कि प्रभावती गुप्त भूमि की स्वामिनी थी और उसने भूमि दान भी किया था। उस समय महिलाओं को संपत्ति में अधिकार नहीं था, लेकिन फिर भी एक अभिलेख से हमें ज्ञात होता है कि प्रभावती गुप्त भूमि की स्वामिनी थी और उसने भूमि दान किया था। संस्कृत धर्म ग्रंथों के अनुसार पाटलिपुत्र के इतिहास पे प्रकाश डालिए। पाटलिपुत्र का विकास पाटली ग्राम नामक एक गांव से हुआ। पांचवीं सदी ईस्वी पूर्व में मगध शासकों ने अपनी राजधानी राजगृह से हटाकर इसे बस्ती में लाने का निर्णय किया और इसका नाम रखा पाटलिपुत्र। चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व तक पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य की राजधानी और एशिया के सबसे बड़े नगरों में से एक नगर था। कालांतर में इसका महत्व कम हो गया। अब सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री हेनसांग यहाँ आया और उसे यह नगर खंडहर में परिवर्तन परिवर्तित हुआ हुआ मिला। हर्ष चरित्र पर टिप्पणी लिखनी है। हर्ष चरित्र संस्कृत में लिखी गई एक रचना है। कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की जीवनी है। इसके लेखक हैं बाणभट्ट और ये लिखी गई सातवीं ईस्वी शताब्दी। हर्षवर्धन के राजकवि थे बाणभट्ट। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उपज बढ़ाने के तरीकों का उल्लेख करना है। छठी शताब्दी में उपज बढ़ाने के लिए कौन से तरीके काम में लिए जाते थे? लोहे के फाल वाले हलों का प्रयोग किया जाता था। गंगा घाटी में धान की रोपाई की जाती थी। सिंचाई के लिए कुआं, तालाब और नहरों का निर्माण, ये थे उपज बढ़ाने वाले उपाय, उपज बढ़ाने के तरीके छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। अभिलेख आज भी इतिहास की जानकारी के महत्वपूर्ण साधन है, स्पष्ट कीजिए कि अभिलेख अभिलेखों से हमें आज भी इतिहास की जानकारी मिलती है, इसे स्पष्ट करना है। वर्तमान इतिहास लेखन में अभिलेखों की उपादेयता क्या उपयोगिता है, ये बताना है। अभिलेखों में उन लोगों की उपलब्धियों, क्रियाकलापों तथा विचारों का उल्लेख मिलता है जो उन्हें बनवाते हैं। इनमें राजाओं के क्रियाकलापों तथा महिलाओं और पुरुषों द्वारा धार्मिक संस्थाओं को दिए दान का विवरण होता है। अभिलेखों में उनके निर्माण की तिथि भी खुदी होती है, जिससे राजाओं के शासनकाल, उनके नाम और प्रमुख कार्य और धार्मिक विश्वासों की जानकारी प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए भारत में सम्राट अशोक के अभिलेख वृहत स्तर पर प्राप्त हुए, जो मौर्य वंश की जानकारी के प्रमुख स्रोत।
मगध के शक्तिशाली महाजनपद के रूप में उदय के प्रमुख कारण बताइए। मगध सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद था, तो इसके बारे में बताना है कि वो शक्तिशाली, उसके शक्ति शक्तिशाली महाजनपद होने के पीछे कारण कौन से थे। मगध क्षेत्र में खेती की उपज बहुत अच्छी होती थी। मगध क्षेत्र में लोहे की खदानों की सरलता से उपलब्धता थी, अतः लोहे से कृषि उपकरण और हथियार आसानी से बनाए जा सकते थे। मगध में जंगलों में बड़ी संख्या में हाथी उपलब्ध थे। ये हाथी मगध राज्य की सेना के लिए महत्वपूर्ण अंग थे। गंगा और उसकी उपनदियों के आवागमन सस्ता और सुलभ हो जाता था। बिंबिसार अजातशत्रु की नीतियाँ मगध के विकास के लिए उत्तरदायी थी। हरिषेण द्वारा प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की चारित्रिक विशेषताओं का किस प्रकार वर्णन किया गया है? समुद्रगुप्त एक बहुआयामी अथवा में प्रश्न है कि समुद्रगुप्त एक बहुआयामी प्रतिभा से युक्त महान शासक था, उक्त कथन की व्याख्या कीजिए। प्रयाग प्रशस्ति में हरिषेण ने समुद्रगुप्त के लिए लिखा है कि धरती पर उनका कोई प्रतिद्वंदी नहीं था। अनेक गुणों और शुभ कार्यों से संपन्न उन्होंने अपने पैर के तलवे से अन्य राजाओं के यश को मिटा दिया। वे परमात्मा पुरुष हैं, साधु की समृद्धि और असाधु यानी बुरे के विनाश के कारण हैं। वे करुणा से भरे हुए हैं। उनके मस्तिष्क की दीक्षा दीन दुखियों, विरहणियों और पीड़ितों के उद्धार के लिए की गई है। वे देवताओं में कुबेर, वरुण, इंद्र और यम के तुल्य हैं, यानी उनकी तुलना देवताओं, देवता से की गई है और वो भी कुबेर, वरुण, इंद्र, यम से। शक शासक रुद्रदामन के अभिलेख में सुदर्शन झील के बारे में क्या विवरण दिया गया है? आप ये कैसे कह सकते हैं कि रुद्रदामन ने संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने का प्रयास किया? शक शासक रुद्रदामन ने संस्कृत भाषा में जूनागढ़ अभिलेख लिखवाया। तो प्रश्न ये भी आ सकता है कि जूनागढ़ अभिलेख किसने लिखवाया? रुद्रदामन ने, जिसमें सुदर्शन झील के बारे में वर्णन है कि जलाशयों और तटबंधों वाली इस झील का निर्माण मौर्य काल में एक स्थानीय राज्यपाल द्वारा किया गया था, परंतु एक भीषण तूफान के कारण इसके तटबंध टूट गए और सारा पानी बह गया। तत्कालीन शासक रुद्रदामन ने इस झील को, झील की मरम्मत अपने खर्चे से करवाई थी और इसके लिए अपनी प्रजा से कर भी नहीं लिया था।
ये तो ये हुआ शक शासक रुद्रदामन के अभिलेख में सुदर्शन झील के बारे में विवरण। अशोक के धम्म और उसकी जन कल्याणकारी अवधारणाओं को समझाइए। अशोक ने प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए जिन नियम और आदर्शों की संहिता प्रस्तुत की, उसे धम्म कहते हैं। अशोक ने अपने अभिलेखों के माध्यम से धम्म का प्रचार किया। अशोक के धम्म के सिद्धांत बहुत ही साधारण और सार्वभौमिक थे। धम्म के सिद्धांत कौन से थे अशोक के? बड़ों के प्रति आदर, सन्यासियों और ब्राह्मणों के प्रति उदारता, सेवकों और दासों के साथ उदार व्यवहार, दूसरों के धर्मों और परंपराओं का आदर। तो अशोक का धम्म क्या है? उनके नैतिक प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए कुछ नियम और आदर्श थे, उनको संहिताबद्ध कर रखा था, तो उसी को धम्म कहते हैं। और धम्म के सिद्धांत हो गए कि बड़ों के प्रति आदर हो, सन्यासियों और ब्राह्मणों का के प्रति उदारता हो, सेवकों और दासों के साथ उदार व्यवहार हो, दूसरों के धर्मों और परंपराओं का आदर हो। अभिलेखों से प्राप्त जानकारी की भी सीमा होती है, विवेचना कीजिए। तकनीकी सीमा, कभी कभी इसकी तकनीकी सीमा होती है। अक्षरों को हल्के रंग से उत्कीर्ण किया जाता है जिन्हें पढ़ पाना मुश्किल होता है। अभिलेख नष्ट भी हो सकते हैं जिससे अक्षर लुप्त हो जाते हैं। अभिलेखों के शब्दों के वास्तविक अर्थ के बारे में पूर्ण रूप से ज्ञान हो पाना सदैव सरल नहीं होता, क्योंकि कुछ अर्थ किसी विशेष स्थान या समय से संबंधित होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि जिसे हम आज राजनीतिक और आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण मानते हैं उन्हें अभिलेखों में अंकित किया ही गया हो। अतः राजनीतिक और आर्थिक इतिहास का पूर्ण ज्ञान मात्र अभिलेख शास्त्र से नहीं मिलता। अभिलेख हमेशा केवल उसी उन्हीं व्यक्ति के विचार व्यक्त करते हैं जो उन्हें लिखवाते हैं। इस कारण अन्य पहलुओं के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती। सुमेलित करना है, महाजनपद दिए हुए हैं, एक तरफ उनकी राजधानी दी हुई है, गंधार, तक्षशिला जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, कौशल, श्रावस्ती, काशी, वाराणसी, मगध, राजगीर, कुरु, इंद्रप्रस्थ, पांचाल, अहिछत्र, अवंती, उज्जैनी और सूरसेन, मथुरा। ये महाजनपद थे और इनकी राजधानी थी। तो ये मिलान वाले प्रश्नों में आ सकता है।